नमस्कार साथियों, आज हम बात करने वाले हैं वो है लौकी के बारे में, जिसे घिया भी कहते हैं और इंग्लिश में बोटल गार्ड भी कहा जाता है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे लौकी को कब लगा लगाना चाहिए, लौकी को लगाने के कितने तरीके हैं, जैसे हॉरिजॉन्टल और मचान विधि या वर्टिकल, लौकी से साल में कितनी फसल ली जा सकती है, सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली किस्म कौन सी है, कौन सी बीमारियाँ हैं जो लौकी में देखने को मिलती है और कैसे उन्हें दूर किया जा सकता है, प्रति एकड़ कितना उत्पादन लिया जा सकता है, कितने दिन में पहला फसल दे देती है। सबसे खास बात आपने किसी वीडियो में आज तक ये नहीं देखा होगा कि क्या साइज का लौकी होना चाहिए, मतलब फल का वजन कितना होना चाहिए जिसकी सबसे ज़्यादा मार्केट में डिमांड होती है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं हम कि जैसे ही आपके खेत में कोई भी फसल है वह कटती है, जैसे सरसों का है या गेहूं का है, उसके तुरंत बाद आप अपने खेत को तैयार कर दीजिए। अगर आप अगैती करना चाहते हैं, मतलब कि सीजन शुरू होने से पहले सबसे पहले आपकी लौकी मार्केट में आए, तो आपको आपको प्रो ट्रे में पौध को तैयार करना है। मतलब एक जगह आप उसकी पौध तैयार करेंगे, साइड बाय साइड आप अपने खेत को भी तैयार करेंगे। खेत को तैयार करने के तरीकों में शामिल है कि गेहूं की या जो भी फसल है उसके तुरंत कटते आप खेत को तैयार करें, उसमें अच्छे से निराई गुराई करें। आपकी जो जैविक खाद है या केमिकल खेती करते हैं तो भी आप कुछ समय तक खुला छोड़ के एक बार एक्स्ट्रा उसकी निराई गुराई गहराई तक जरूर करें, ताकि उसमें जो खरपतवार है वो जड़ से मिट्टी पल, मिट्टी पलटाऊ हल से निराई गुराई करने के बाद क्या होता है कि जो खरपतवार का सीड है वो गहराई में पहुंच जाता है और आपके फसल को खराब ना कर सके। इसके बाद आपको करना है कि बेड बनाने हैं। बेड बनाने के बाद आपको उसमें मल्चिंग करना है। अगर आप प्लास्टिक यूज करते हैं तो प्लास्टिक की कर सकते हैं, अदरवाइज जो नेचुरल तरीका है जैसे आप धान के पराली या तोरा वगैरह डाल के आप जो बेड बनाए हैं उनकी मल्चिंग कर सकते हैं। इसके बाद आप सीधा पौधा रोपण कर सकते हैं या आप अगैती ले रहे हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपने प्रो ट्रे में अपनी फसल को तैयार किया है, जो पौध को तैयार किया है या सैपलिंग को तैयार किया है, उसको आप अपने बेड में ट्रांसप्लांट कर लेंगे। ट्रांसप्लांट करने के समय आपको ध्यान रखना है कि पौधे से पौधे की दूरी अगर आप वर्टिकल लगा रहे हैं उसमें अलग रहेगी, मचान विधि में अलग रहेगी और नॉर्मली वैसे ही आप सीधी हॉरिजॉन्टली लगा रहे हैं ज़मीन में बिना किसी लकड़ी के सहारे ज़मीन पे, उसे जो आपका डिस्टेंस है वो अलग रहेगा। जो मेन रिकमेंडेशन है, सबसे ज़्यादा जिसको रिकमेंड किया जाता है वो है पौधे से पौधे की दूरी छः फीट और जो लाइन से लाइन की दूरी है वो है दस फीट। तो ये जो है ये अपना के अपने पौधे का रोपण कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं तकनीकी की, जो पौधे लगाने के वह कौन से हैं। सबसे पहले हॉरिजॉन्टल जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसका फ़ायदा यह है कि इसमें आपको एक्स्ट्रा खर्च नहीं होता है, बट आपको इसमें ध्यान रखना है कि इसमें मल्चिंग ज़रूर करना है। चाहे आप इसमें वर्टिकल मचान विधि से बांस या बल्ली या करची बत्ती ये सब आदि का जो आ, लगाते हैं ताकि एक्स्ट्रा खरपतवार न लगे और पूरा का पूरा न्यूट्रिशन आपके घिया को मिले, आपकी फसल को पूरा से पूरा न्यूट्रिएंट मिले ताकि जल्दी से जल्दी तैयार हो जाए और ज़्यादा उत्पादन दे। उसके बाद है जो वर्टिकल लगाते हैं उसका तरीका क्या होता है कि आप जो आपने पौधे लगाए हैं, सैपलिंग लगाए हैं, सीड लगाए हैं, उसके साथ आप जो है बांस को लगाएं और कोई जो सोर्स होता है, जैसे कई लोग मेटल भी लगाते हैं, जैसे एंगल वगैरह, छोटे पाइप हो गए, आपको लगा के नेट लगाएं और उस नेट पे समय समय पे दस दिन पाँच दिन में आप जो उनके नाल होते हैं उसको ऊपर चढ़ाएं ताकि जो है ताकि बेल ज़मीन पे न फैले, बल्कि आपने जो नेट या जाल लगाए हैं उसमें फैले, उसके ऊपर फैले। दूसरा सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होता है कि इसके अंदर से हवा क्रॉस हो जाती है और प्रॉपर धूप लगती है फसल में, तो ज़्यादा उत्पादन आपको मिलता है। इसके बाद जो तीसरी विधि है वो है मचान विधि, जिसमें एक छत की तरह तैयार किया जाता है, मचान बनाया जाता है जिसके ऊपर बेल को चढ़ाया जाता है। जो आपने पाँच फीट छः फीट पे उसके ऊपर बेल फैल जाती है।
और जो फल है वह नीचे लटकने लगती है। इसमें एक फ़ायदा होता है कि आपका फल जो है दिखने लगता है और इसका साइज पता चलता रहता है कि ये कितना बड़ा हुआ, ये साइज हमारा हुआ या नहीं हुआ, वो हम रेगुलर सुपरविजन करते रहते हैं। इसको हार्वेस्ट करने में भी आसानी होती होती है, परंतु इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि नीचे की जो मचान तक की जो बेल है उसमें कोई भी पत्ते नहीं होना चाहिए, क्योंकि पत्ते नहीं होंगे तो हवा प्रॉपर क्रॉस होती रहेगी, तो मच्छर मक्खी या जो कीड़े होते हैं वो बीमारियाँ नहीं पैदा करेगी। अब आगे एक साल में लौकी की कितनी फसल ली जाती है या ली जा सकती है, मतलब साल में लौकी बन के तैयार होती है। मुख्य रूप से कोई भी सीड है, कोई भी वैरायटी है, वो 55 दिन से पैंसठ दिन में पहली जो फसल है वो मार्केट में जाने लायक हो जाती है। और जो अच्छी फसल मानते हैं वो मानते हैं उसकी 45 से लेके पैंसठ दिन के बीच अच्छा उत्पादन रहता है। मतलब 60 दिन में फसल आना चालू हुआ और अगले 45 दिन से 60 दिन तक अच्छा उत्पादन आपको देती है। एक खास बात ध्यान देना है कि लौकी जो है वो ज़्यादा ठंड को झेल नहीं पाती है, इसलिए आपने देखा होगा कि सर्दियों के मौसम में फल कम लगते हैं, पत्ते मुरझा जाते हैं। और जब बारिश का मौसम आता है या बारिश का मौसम होता है उस समय भी फल लगना कम हो जाता है। इसमें पत्ते पे बीमारियाँ ज़्यादा आती है। लौकी का एक फल चक्र लगभग 130 से 140 दिन में पूरा हो जाता है। इस तरह लौकी की साल में दो फसल ली जा सकती है। आपको लगाने का समय इस तरह से है, फरवरी मार्च के बीच में और दूसरा जून और जुलाई के बीच में। दोनों थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, वो आपको कौन से एरिया में हैं आप, जैसे उत्तर भारत में फरवरी में थोड़ी ठंड रहती है, मध्य भारत में उस टाइम थोड़ी कम होती है। उत्तर भारत के तुलना में तो वहाँ पाँच से दस दिन और पहले लगाए जा सकते हैं। मौसम के अनुसार से कम से कम दो फसल लौकी के साल में ले सकते हैं। उसके बाद है कौन-कौन से किस्में हैं जो ज़्यादा उत्पादन देते हैं। लौकी के बेहतरीन किस्में हैं जैसे पूसा संतुष्टि, पूसा संदेश, पूसा नवीन, पूसा हाइब्रिड।
अर्का नूतन, अर्का श्रेयस, अर्का गंगा, काशी बहार, काशी गंगा। सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली किस्म है वह काशी गंगा है। इसके प्रति हेक्टेयर उत्पादन 50 से 60 टन तक है। प्रति एकड़ की बात करूँ तो प्रति एकड़ 20 टन है। उसके बाद है कि कौन-कौन सी बीमारियाँ लौकी में आती हैं। वो बीमारियाँ हैं, इसमें एक तो सबसे ज़्यादा फंगस लगता है, दूसरा इसका जो फल होता है वह थोड़ा सा मुड़ जाता है, जो न्यूट्रिशन की कमी की वजह से होता है। तो आपको चाहिए कि पूरे साल न्यूट्रिशन की कोई कमी न हो पाए। दूसरा यह है कि कई बार मेल फ्लावर ज़्यादा हो जाता है और उत्पादन कम हो जाती है, तो आपको क्या करना चाहिए कि प्रॉपर उसकी कटिंग करनी चाहिए। आपने सुना होगा two G, three G, four G cutting. छः से सात पत्तों के बाद में जैसा ही उनके नाल निकलते हैं, डाली निकलते हैं, उनकी कटिंग कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नई नई ब्रांचेज निकले और ज़्यादा से ज़्यादा नए फूल आएंगे और फल बनेगा और उत्पादन आपको ज़्यादा मिलेगा। दूसरा है, अगर आपको उत्पादन प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है तो आप उसमें एक कारण और भी देखने को मिलता है, उसमें पोलिनेशन नहीं हो पाता है, शहद वाली मक्खियाँ की संख्या कम हो जाती है, उनकी कमी की वजह से फल लगना कम हो जाता है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, गुड़ का घोल बना के छिड़काव कर सकते हैं, जिससे शहद बनाने वाली मक्खियाँ ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट होगी और पोलिनेशन ज़्यादा होगा, फिर उत्पादन आपका बढ़ने लगेगा। इसके बाद है रोकथाम। जो बीमारी है उसके लिए आप अगर जैविक कर रहे हैं, यानी जैविक तरीके से आप खेती कर रहे हैं, तो आप नीम ऑयल वगैरह का या जो लहसुन है उसको प्याज के साथ और नीम तेल के साथ में मिक्स करके छिड़काव कर सकते हैं, उससे भी जो है निदान मिलता है। उसके बाद है प्रति एकड़ उत्पादन, कोई भी वैरायटी है वह है 15 से 25 टन प्रति एकड़। दूसरा निर्भर करता है कि आप कौन से सीजन में लगाया है। अगर आपने मई जून में लगाया है तो उसका उत्पादन ज़्यादा होता है, ठंड में लगाने पे इसका उत्पादन कम होता है। अगर एवरेज इसका उत्पादन देखा जाए तो 15 टन यानी कि 15,000 किलो हो जाएगा। 10 रुपये के भाव से अगर देखा जाए तो 1.5 लाख की एक सीजन में आप आमदनी ले सकते हैं। कई किसान भाई से मेरी बात होती है तो बताते हैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी होती है जब आप सीजन यानी कि फरवरी के फर्स्ट वीक में अपना प्लांट ज़मीन में लगा देते हैं।
600 से 800 ग्राम का जो साइज होता है उसकी मार्केट में ज़्यादा डिमांड होता है। कारण है आजकल लोगों का छोटा परिवार होता है, एक साइज एक बार में इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ी लेते हैं तो काटना पड़ता है, काट के फिर सावधानी से रखना पड़ता है, इतना झमेला कोई क्यों पाले। तो ये जो छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं इसको पाकर आप लौकी की उत्पादन करके खूब सारा आमदनी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और अन्य किसान भाई तक शेयर करना ना भूलना, ताकि अन्य किसान को भी इसका लाभ मिले और हमें भी अच्छा लगे।